Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 28 October 2022 है, तो आइए देख लेते हैं कैसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। हमारा फर्स्ट आर्टिकल डर्टी बॉम्ब के बारे में है। मॉस्को ने अभी हाल ही में आरोप लगाया है कीव के ऊपर, यानी कि यूक्रेन के ऊपर, कि हो सकता है कि यूक्रेन प्लान कर रहा हो कि वो डर्टी बॉम्ब का इस्तेमाल करे। कई सारे सवाल हैं, यूक्रेन इस्तेमाल करेगा डर्टी बॉम्ब का, तो डर्टी बॉम्ब है क्या और यूक्रेन इसका इस्तेमाल कहाँ करने वाला है? क्या डर्टी बॉम्ब से अटैक किया जाएगा यूक्रेन की द्वारा रशिया के ऊपर? बिल्कुल ऐसा नहीं है। रशिया आरोप ये लगा रहा है कि डर्टी बॉम्ब का इस्तेमाल यूक्रेन अपनी खुद की टेरिटरी में करने वाला है। अब यूक्रेन अपने ऊपर खुद डर्टी बॉम्ब क्यों फेंकेगा? खैर, इस सवाल का जवाब हम लेंगे, लेकिन उसके पहले जानते हैं कि डर्टी बॉम्ब होता क्या है। डर्टी बॉम्ब एक्सप्लोजिव्स का एक मिक्स है। डायनामाइट जैसा साधारण बॉम्ब भी इस्तेमाल किया जा सकता है इसमें। इसमें जो सबसे खतरनाक चीज होती है वो होता है इसका रेडियो एक्टिव पाउडर या फिर पैलेट्स, जो विस्फोट के बाद रेडियो एक्टिविटी फैला देते हैं। जो रेडियो एक्टिव पाउडर इसमें इस्तेमाल किया जाता है वो जब एटमॉस्फेयर में स्प्रेड होगा तो इसकी वजह से कई सारे लोग प्रभावित हो सकते हैं, उनको बीमारी हो सकती है जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस की वजह से होती है। तो क्या ये बॉम्ब बहुत खतरनाक है? ये कुछ न्यूक्लियर बॉम्ब जैसा नहीं लग रहा है। ये न्यूक्लियर बॉम्ब से अलग है, क्योंकि न्यूक्लियर बॉम्ब बिल्कुल डिफरेंट तरीके से काम करता है। वहां पर जो एटॉमिक बॉम्ब होता है, जो हिरोशिमा और नागासाकी पे फेंका गया, जिसके बारे में आप अक्सर कहानियों में सुनते रहते हैं, वहां पे एटॉम स्प्लिट होते हैं और उससे बहुत बड़े अमाउंट में एनर्जी का रिलीज होता है, जिसके बाद एक एटॉमिक मशरूम बन जाता है कुछ ऐसा, और एक न्यूक्लियर कोल्ड की सिचुएशन बन जाती है। वहां पर कई सारे लोग तो इस विस्फोट से मारे जाते हैं, जो लोग बच जाते हैं वो रेडियो एक्टिविटी की चपेट में आ जाते हैं। लेकिन इस प्रकार के बॉम्ब में ऐसा कोई बहुत बड़ा विस्फोट नहीं होता और जो रेडियो एक्टिविटी होती है वो भी इतनी ज़्यादा नहीं होती, बल्कि एक साधारण से बॉम्ब का इस्तेमाल किया जाता है कुछ रेडियो एक्टिव पाउडर को मिक्स करके। तो यहाँ पर जो रेडियो एक्टिव इफेक्ट होता है वो उतना ही होता है जितना कि आप एक्सरे मशीन में जाके एक्सरे करवाते हो तब होता है। मतलब कि इससे आपकी बॉडी को कुछ खास नुकसान नहीं होने वाला है थोड़े समय के लिए। लेकिन अगर आप उस एरिया में जहां पर ये बॉम्ब यूज किया गया है बहुत लंबे समय तक रहते हैं तो फिर आपको बीमारियां हो सकती हैं। तो मोर और लेस इस बॉम्ब का इस्तेमाल नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं बल्कि डराने के लिए किया जाता है। इसका एक नुकसान जो होता है वो इकोनॉमिक फ्रंट पर होता है। तो जो डर्टी बॉम्ब है उसमें बहुत ही ऑर्डिनरी बॉम्ब्स का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे डायनामाइट या फिर कोई और एक्सप्लोजिव, जिससे रेडियो एक्टिव डस्ट, स्मोक या बाकी का मटीरियल रेडियो एक्टिव कंटेमिनेशन के पर्पज से फैला दिया जाता है। इमीडिएट हेल्थ इंपैक्ट कुछ खास नहीं होता, बहुत लिमिटेड होता है। लेकिन जिस भी एरिया में इसको स्प्रेड किया जाता है वहां के लोग बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि जो रेडिएशन फैला हुआ है उसकी वजह से उनकी जान जा सकती है, उनकी जान को खतरा है, उन्हें कैंसर हो सकता है, बीमारी हो सकती है। तो जो सबसे बड़ा लॉस होता है that is of economic damage, क्योंकि फिर आपको उस पूरी सिटी को इवैक्यूएट करना होगा, वो शहर रहने लायक नहीं रह जाएगा और वहां से आपको लोगों को बाहर निकालना होगा।
एग्जाम्पल के तौर पे अगर रेडियो एक्टिव सीजियम का इस्तेमाल किया गया, जैसे रेडियो एक्टिव सीजियम जो है, इसके अलावा कोबाल्ट या इरिडियम का इस्तेमाल भी किया जाता है इस प्रकार के बॉम्ब्स में। देखिए ये ऐसे रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है ना जो बड़े आराम से मिल जाते हैं, इसके लिए कोई इनरिचमेंट की जरूरत नहीं होती, बिकॉज कई सारी मेडिसिन इंडस्ट्री में और जो अदर इंडस्ट्रीज हैं वहां पे इस प्रकार के रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का इस्तेमाल किया जाता है। तो वहां से इन्हें चुरा लेना या किसी भी तरीके से एक्वायर कर लेना बहुत मुश्किल काम नहीं है, तो इनका इस्तेमाल किया जाता है। सीजियम कम इफेक्टिव होता है, इससे बहुत ज्यादा रेडिएशन नहीं फैलता है, लेकिन जो भी रेडिएशन फैलता है वो डरा जरूर देता है। तो अगर एक बार ये डर्टी बॉम्ब यूज हो गया तो फिर आप पूरा एरिया इवैक्यूएट करिए, खाली करवाइए, क्योंकि दशकों तक वो एरिया रहने लायक नहीं रह जाएगा। तो वहां पर जो भी फैक्ट्रीज हैं, मशीन्स हैं, सब कुछ एकदम खाली पड़ जाएंगी, एक तरीके से वो शहर वीरान हो जाएगा। तो एक तो इससे डर फैलेगा और दूसरा इकोनॉमिक लॉस होगा, क्योंकि वो पूरा एरिया बहुत लंबे समय तक अनयूज्ड हो जाएगा after the use of this dirty bomb. अब कायदे से तो इस डर्टी बॉम्ब का इस्तेमाल अगर यूक्रेन को करना है तो उसे रशिया के ऊपर करना चाहिए। तो यूक्रेन अपने खुद के एरिया में डर्टी बॉम्ब क्यों यूज करेगा? रशिया का ये आरोप है कि ऐसा करके यूक्रेन सिंपैथी हासिल करना चाहता है बाकी सारे देशों की। वो ये बोलेगा कि ये डर्टी बॉम्ब रशिया ने उनके ऊपर फेंका है, जिससे जो रशिया को सपोर्ट करने वाले देश हैं वो रशिया का साथ छोड़ देंगे और जो बाकी की कंट्रीज हैं वो यूक्रेन के समर्थन में आ जाएंगे। यहां पर यूक्रेन की ओर से जवाब में यह कहा गया है कि यूक्रेन ऐसा कुछ नहीं कर रहा है और ये सिर्फ आरोप हैं। अगर जो इंटरनेशनल एटॉमिक एजेंसी है वो जांच पड़ताल करना चाहते हैं तो यूक्रेन की कर सकते हैं। रशिया ये आरोप जानबूझकर लगा रहा है ताकि जो वेस्टर्न कंट्रीज का सपोर्ट यूक्रेन को मिल रहा है वो ना मिले और इस प्रकार के आरोपों के बाद जो बैकअप है यूक्रेन का वो वीकेन हो जाए। इस प्रकार के आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है। ऐसा भी हो सकता है कि रशिया खुद प्लान कर रहा हो कि यूक्रेन के ऊपर कुछ डर्टी बॉम्ब्स फेंक दिए जाएं और वो इसकी एक भूमिका बना रहा हो कि अगर वो डर्टी बॉम्ब फेंकता भी है तो वो आरोप लगा सकता है यूक्रेन के ऊपर कि देखो मैं तो पहले ही कह रहा था ये अपने ऊपर फेंकने वाले हैं। कुछ भी हो सकता है। This war is taking a very bad turn. बहुत ही डर्टी टर्न ले रहा है ये पूरा वॉर। ये कहां और कब तक जाएगा किसी को नहीं पता। इस वॉर में यूक्रेन को अच्छा खासा बैकअप मिल रहा है वेस्टर्न कंट्रीज की ओर से और इसी बैकअप के ऊपर हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है। हमारा next article Hawk air defence equipment के बारे में है। यूनाइटेड स्टेट्स कंसीडर कर रहा है कि वो अपने पुराने पड़े हुए हॉक एयर डिफेंस इक्विपमेंट को जो उनके स्टोरेज में है उनको यूक्रेन को दे देगा, जिससे जो रशियन ड्रोन्स और क्रूज मिसाइल्स का अटैक लगातार यूक्रेन के ऊपर हो रहा है, यूक्रेन उससे खुद को डिफेंड कर पाएगा। हॉक क्या है? हॉक का फुल फॉर्म है homing all the way killer. इस हॉक इसी का एब्रीविएशन है। यूएस आर्मी ने इसे 1959 में इस्तेमाल करना शुरू किया वियतनाम वॉर के दौरान। ये एक मोबाइल एयर डिफेंस सिस्टम है, मतलब आप इसे आसानी से एक व्हीकल से दूसरी जगह पे ले जा सकते हैं, जैसे एक ट्रॉली को ट्रैक्टर से कनेक्ट किया जाता है बिल्कुल वैसे ही, और मूव करते हुए इसे लॉन्च किया जा सकता है। ये मीडियम रेंज का सरफेस टू एयर मिसाइल है, यानी कि जमीन से हमला करेंगे और हवा से आने वाले किसी भी एरियल थ्रेट को ये न्यूट्रलाइज कर पाएगा।
इसमें समय समय पर कई सारे अपग्रेड्स किए गए हैं। आपको लगेगा कि अच्छा 1959 में बनाए गए एक एयर डिफेंस सिस्टम को यूएसए अगर दे भी देता है यूक्रेन को, तो क्या यूक्रेन इससे खुद को डिफेंड कर पाएगा? तो बात यह है कि ऐसा नहीं कि ये डिफेंस सिस्टम 1959 का है, रेदर समय समय पर इसमें कई सारे अपडेट्स भी हुए हैं। जैसे कि 1971 में आई हॉक डेवलप किया गया, जिसका मतलब था इंप्रूव्ड हॉक, जिसकी जो किलिंग प्रोबेबिलिटी थी वो 85% तक थी। मतलब कि जो भी हमले हो रहे हैं, एरियल थ्रेट्स आ रहे हैं, वो ड्रोन्स हैं, मिसाइल्स हैं, उनमें 85% तक को ये न्यूट्रलाइज कर देगा, खत्म कर देगा। जो इसका पहला वर्जन था उसकी रेंज 25 किलोमीटर की थी, मतलब 25 किलोमीटर का एरिया ये कवर करता था डिफेंस के लिए, और हाइट में ये 14 किलोमीटर तक की हाइट में डिफेंस प्रोवाइड करवाता था। लेकिन जब इसे मॉडर्नाइज किया गया तो जो इसका एरिया था वो बढ़ के 40 किलोमीटर हो गया, मतलब हॉक 40 किलोमीटर का एरिया कवर करके डिफेंड कर पाएगा आपको, और इसका जो इंटरसेप्शन एल्टीट्यूड था वो बढ़ के 18 किलोमीटर हो गया, यानी कि 18 किलोमीटर की ऊंचाई में भी ये अपने थ्रेट को न्यूट्रलाइज कर सकता है। हॉक सिस्टम को जो पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, जिसे रेथियॉन एक कंपनी है यूएस की, वो बिल्ड करती है, नाइनटीन नाइंटीज़ में उन्होंने इसे बनाना शुरू किया था, इसे ही प्रेडिसेसर माना जाता है। और अभी तो आपको पता है कि थाड का इस्तेमाल किया जाता है अमेरिका के द्वारा डिफेंस इक्विपमेंट के तौर पे। यूएसए की फोर्सेस ने हालाँकि हॉक का इस्तेमाल करना सन 2000 के बाद बंद कर दिया, लेकिन अब वो इसे प्लान कर रहे हैं कि यूक्रेन को दे दिया जाए ताकि यूक्रेन इससे खुद को डिफेंड कर पाए। तो हमने देखा यूक्रेन वॉर से जुड़े हुए दो आर्टिकल्स जो बहुत ही अलग तरीके के, डिफरेंट तरीके के हैं, जहां पर एक एक प्रकार के थ्रेट परसेप्शन को क्रिएट करता है और दूसरा डिफेंस की बात करता है, हमने डिस्कस किए। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल इथियोपिया के बारे में है। इथियोपिया की सरकार अपनी ओर से एक टीम भेज रही है और दूसरी ओर से टीम मिलने वाली है टिग्रे फोर्सेस की। टिग्रे फोर्सेस मतलब टिग्रे पीपल्स लिबरेशन फ्रंट, यानी कि टीपीएलएफ। और ये दोनों लोग बात करने वाले हैं साउथ अफ्रीका में। किस बारे में बात होगी? ये एक पीस टॉक है, मतलब ये लोग बात करेंगे कि आपस में शांति बना ली जाए। ओके, मतलब कुछ विवाद चल रहा है और उस विवाद में शांति हो जाए, इसीलिए ये बातचीत होने वाली है। तो बातचीत कोई करवा रहा होगा, ऑफ कोर्स अफ्रीकन यूनियन ये बातचीत करवा रहा है। मैं आपसे सवाल पूछता हूं, आप जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि अफ्रीकन यूनियन में टोटल कितने मेंबर्स हैं। ये सवाल है आपके लिए, जवाब कमेंट बॉक्स में मुझे चाहिए ही चाहिए। चलिए अब देखिए क्या है पूरा मामला। टिग्रे जो है एक रीजन है इथियोपिया का, जो इसके नदर्न पार्ट में आता है। सबसे पहले तो आप मैप में इथियोपिया की लोकेशन देखिए, ये है अफ्रीका का मैप और यहां पर है इथियोपिया। इथियोपिया के मैप को थोड़ा जूम करते हैं और देखते हैं टिग्रे रीजन। ये इथियोपिया है विद द कैपिटल आदिस अबाबा और इसका जो नदर्न रीजन है ये है टिग्रे रीजन। टिग्रे रीजन में जो इथियोपिया की सरकार है वो पूरी तरीके से अपना कंट्रोल नहीं रखती है। इधर वहां पर एक group Tigray People's Liberation Front लगभग दशकों से अपना प्रभाव जमाए हुए है और वहां की सरकार यानी कि इथियोपिया की सरकार लगातार उनसे कन्फ्रंट करती रहती है ताकि वो इस एरिया को अपनी प्रभाव क्षेत्र में ले सकें, क्योंकि टिग्रे का एरिया अभी भी पूरी तरीके से उनके प्रभाव क्षेत्र में नहीं है। And that is the reason कि टिग्रे के बीच में, यानी कि जो इथियोपिया का नदर्न पार्ट है टिग्रे, उसकी जो फोर्सेस हैं और इथियोपिया की फोर्सेस के बीच में अक्सर कन्फ्रंटेशन और लड़ाइयां होती रहती हैं और इसमें कई सारे लोग मारे भी जाते हैं जो टिग्रे पीपल्स लिबरेशन फ्रंट से भी होते हैं और इथियोपियन फोर्सेस भी होती हैं। मतलब ये एक प्रकार का इंटरनल डिस्प्यूट है जो काफी लंबे समय से, दशकों से चला आ रहा है। लेकिन हाल फिलहाल का जो डिस्प्यूट है वो सन 2020 में शुरू होता है, जब इथियोपिया के प्राइम मिनिस्टर ने जो टिग्रे का रीजन है वहां पर एक फ्रेश अटैक ऑर्गेनाइज किया, ये कहते हुए कि जो टीपीएलएफ है वो गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज को अटैक कर रहा है और सिक्योरिटी फोर्सेस को मार रहा है। इन आरोपों के साथ इथियोपिया की सरकार के द्वारा या वहां के प्राइम मिनिस्टर के द्वारा अटैक्स किए गए टिग्रे रीजन में, और एक बार फिर से बहुत मैसिव स्केल पर जो वॉरफेयर है या डिस्प्यूट है वो वायलेंस के साथ शुरू हो गया। इसमें कई सारे लोग मारे गए। जो ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने बताया कि सिचुएशन बहुत ज़्यादा वर्सन है। इथियोपिया टिग्रे के बीच की अगर इस क्राइसिस की बात करें तो इसमें लगभग अभी तक पाँच लाख लोग मारे जा चुके हैं। तो टिग्रे के बारे में कुछ बेसिक बातें आपको बता देता हूं। ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, मतलब इसका कोई भी हिस्सा समंदर को नहीं छूता। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में लोकेटेड है। ऑफिशियली इसे Federal Democratic Republic of Ethiopia कहा जाता है। कैपिटल आदिस अबाबा है। ये दुनिया की कुछ ओल्डेस्ट कंट्रीज में से एक है, मतलब शुरुआत से ही ये एक कंट्री के तौर पे अपने एग्जिस्टेंस को बनाए हुए है। हालांकि टेरिटरी समय समय पर बढ़ती और घटती रही है। ये टेंथ लार्जेस्ट कंट्री है अफ्रीका की अगर आप एरिया की बात करें तो। इथियोपिया कहाँ लोकेटेड है आसपास के देशों के रेफरेंस में देखें तो आपको ये सूडान के साउथ ईस्ट में मिलेगा, इरिट्रिया के साउथ में मिलेगा, जिबूती और सोमालिया के वेस्ट में मिलेगा, कीनिया के नॉर्थ में मिलेगा और साउथ सूडान के ईस्ट में मिलेगा। तो ये लोकेशन है। मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं इथियोपिया के बारे में। इथियोपिया दुनिया की सबसे पॉपुलस लैंड लॉक्ड कंट्री है। सबसे पॉपुलस कंट्री तो चाइना है, अभी हो सकता है आने वाले समय में इंडिया हो जाए, लेकिन लैंड लॉक्ड कंट्री में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन आपको किसकी मिलेगी? इथियोपिया की मिलेगी। अब मैं आपको इथियोपिया के बारे में बता रहा हूं, इथियोपिया में जो अभी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उसकी बात बता रहा हूं, और स्पेसिफिकली मैं इथियोपिया के एक डिस्प्यूटेड रीजन के बारे में आपको बता रहा हूं। क्या इस प्रकार के क्वेश्चन यूपीएससी पूछती है क्या? मतलब क्या ये आर्टिकल डिस्कस करना रिलेवेंट है? ऑफ कोर्स रिलेवेंट है। देखिए 2018 में ये प्रश्न पूछा गया जहां पर आपको दिए गए हैं कुछ रीजन्स और वो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, और आपसे पूछा गया है कि कौन सा पेयर करेक्ट है। Catalonia Spain, Crimea Hungary, Mindanao Philippines और ओरोमिया नाइजीरिया। सही जवाब हालांकि सी था, यानी कि वन एंड थ्री ये पेयर्स मैच्ड हैं। मतलब 2018 में ये प्रश्न पूछा गया है। इस प्रकार के इस नेचर के प्रश्न पूछे जाते हैं। दुनिया में जो भी रीजन डिस्प्यूटेड है वो किस कंट्री से बिलोंग करता है आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे पूछता हूं कि टिग्रे रीजन किस कंट्री से बिलोंग करता है तो आपको पता हो कि ये इथियोपिया से बिलोंग करता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल किट्टूर उत्सव के बारे में है। दो दिन का स्टेट लेवल किट्टूर उत्सव हाल फिलहाल में कर्नाटका में ऑब्जर्व किया गया। ये फ्रीडम स्ट्रगल के इनिशियल फेज को डिपिक्ट करता है। 1824 में जो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में शुरू किया गया। किट्टूर उत्सव एक स्टेट लेवल फेस्टिवल है जिसे किट्टूर रानी चेन्नम्मा की मेमोरी में, याद में सेलिब्रेट किया जाता है, जिन्होंने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में जो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुआ 1857 का, उसके 30 साल पहले उनके अगेंस्ट में रेबल किया, एक लड़ाई छेड़ी। हालांकि नेशनल लेवल पे किट्टूर की रानी के इस बलिदान को बहुत ज़्यादा एक्नॉलेज नहीं किया गया है और ये इतिहास के पन्नों में कहीं खो गई हैं, लेकिन कर्नाटका के लोग उन्हें नहीं भूले हैं। एंड that is the reason कि दो दिनों का स्टेट लेवल फेस्टिवल मनाया जाता है वहां पर, जहां पे किट्टूर रानी को याद किया जाता है। किट्टूर चेन्नम्मा जी, जो इंडियन क्वीन थी किट्टूर की। किट्टूर एक प्रिंसली स्टेट हुआ करता था जो वर्तमान के कर्नाटका में लोकेटेड था। जो रानी थी उनका जन्म 1778 में हुआ था काकती में, एक छोटा सा गांव है वर्तमान का जो बेलागवी डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटका का, वहां पर आपको ये गांव मिलेगा। वो लिंगायत कम्युनिटी से बिलोंग करती थी। उन्होंने बचपन में ही हॉर्स ट्रेनिंग, स्पोर्ट फाइटिंग और आर्करी वगैरह सीख ली थी बहुत ही यंगर एज में। उनका विवाह राजा मल्ल सरजा के साथ हुआ था। मल्ल सरजा जो देसाई फैमिली से बिलोंग करते थे, उनका विवाह जब हुआ तो उनकी उम्र महज 15 साल थी। अंग्रेजों के खिलाफ 1824 में उन्होंने एक आर्म फोर्स को लीड किया, क्योंकि वो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को फॉलो नहीं करना चाहती थी। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, ये कुछ गलत नहीं हो रहा है क्या? क्योंकि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स तो 1848 में डलहौजी लेकर आया था, ये 1824 में क्या चल रहा है? आप अभी समझ जाएंगे कि ये क्या मामला है। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत जो किट्टूर की रानी चेन्नम्मा का स्टेट था उसे कैप्चर किया जा रहा था कंपनी के द्वारा। उन्होंने इसका विरोध किया और उनके खिलाफ विद्रोह किया, एक लड़ाई लड़ी और उन्होंने कंपनी को पहले रिवोल्ट में डिफीट भी कर दिया। हालांकि जब दूसरा रेबेलियन हुआ तो उसमें रानी को बंदी बना लिया गया और उन्होंने अपना अंतिम समय एक प्रिजनर ऑफ वॉर की तरह बिताया। पहली फीमेल रूलर थी जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और कुछ चुनिंदा रूलर्स में से एक थी रानी चेन्नम्मा जी। उन्हें फोक हीरो तो के तौर पे कर्नाटका में याद किया जाता है और India के इंडिपेंडेंस की वो एक इंपॉर्टेंट सिंबल भी रही। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की बात करते हैं। अंग्रेजों की एनेक्सेशन की पॉलिसी थी, 1859 तक चली थी ये। इसकी शुरुआत फॉर्मली 1848 में मानी जाती है। डलहौजी को एसोसिएट किया जाता है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के साथ, जिसमें उनका ये कहना था कि अगर किसी भी राज्य में उनका अपना खुद का नेचुरल हेयर नहीं है तो वो उस राज्य के ऊपर कब्जा कर लेंगे और उस राज्य की जो सॉवरेंटी है वो लैप्स कर जाएगी, मतलब उस राज्य पर अंग्रेज अपना कब्जा जमा सकते हैं। तो चूंकि उनकी सॉवरेंटी लैप्स कर जाती थी इसीलिए इसे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कहा जाता था। यह प्रावधान केवल हिंदू स्टेट्स के ऊपर एप्लीकेबल था, मुस्लिम स्टेट्स के ऊपर नहीं। लॉर्ड डलहौजी जो गवर्नर जनरल था ईस्ट इंडिया कंपनी का 1848 से 56 के बीच में, उसने इसे फॉर्मलाइज किया। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये उसका खुद का इन्वेंशन था। इसके पहले भी कंपनी ने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का इस्तेमाल करके कई सारे राज्यों पर कब्जा जमाया था। उसमें 1824 में किट्टूर शामिल है, मांडवी 1839, कुलाबा जालौन 1840 और सूरत 1842। यहाँ पर भी कब्जा जमाने के लिए डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का ही इस्तेमाल किया गया था, इसके फॉर्मली इंट्रोड्यूस किए जाने के पहले भी। हमारा next article Z for zebra के बारे में है। पुणे की म्यूनिसिपल काउंसिल ने अभी प्लान किया है कि वो 5 जेब्रा लेकर आएंगे राजीव गांधी जूलॉजिकल पार्क के लिए फॉरेन जूस से।
प्लान किया गया है कि इसमें दो मेल और तीन फीमेल्स होंगी। जेब्रा एक्विट्स होते हैं, हॉर्स फैमिली का एक मेंबर होता है, मतलब हॉर्स फैमिली का एक मैमल होता है जिसे एक्विट कहा जाता है। इन्हें तीन स्पीसीज में कैटेगराइज कर सकते हो आप, plains, mountains and Grevy's zebra. हालांकि जेब्रा अफ्रीका में पाए जाते हैं, लेकिन स्पीसीज जो स्पीसीज हैं उनका अपना एक स्पेसिफिक एरिया है। जो ग्रीवी जेब्रा होता है वो सबसे बड़ा होता है, इनका वेट लगभग 350 से 450 केजी के आसपास होता है। ये एरिड ग्रासलैंड जो इथियोपिया का है और नदर्न कीनिया का, वहां पर मिलते हैं। इथियोपिया वही जहां पर अभी हम डिस्प्यूट की बात कर रहे थे। India में इनकी संख्या कम है तो इन्हें इंडेंजर्ड बताया जाता है। राजीव गांधी जूलॉजिकल पार्क की बात करते हैं, इसे राजीव गांधी जू या कटराज जू भी बोलते हैं। कटराज में एक्चुअली में लोकेटेड है पुणे डिस्ट्रिक्ट में, महाराष्ट्र के, इसलिए इसे पुणे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन मैनेज करता है। 130 एकड़ में फैला हुआ है। इसे एक एनिमल ऑर्फनेज के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। स्नेक पार्क, जू, मतलब काफ़ी बड़ा हिस्सा है, तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। जो जू है यहाँ पे रेप्टाइल्स, मैमल्स, बर्ड्स सभी मिल जाते हैं। जू में एक व्हाइट टाइगर भी है और एक मेल बंगाल टाइगर भी है जिसका नाम तानाजी है। सेंट्रल जू अथॉरिटी की बात करते हैं, सी जेड ए, ये जूस को देखती है। भारत में जितने भी जूस है वहाँ का रख रखाव जानवरों का अच्छा है कि नहीं है, ये इनका काम है। World Association of Zoo and Aquariums के ये मेंबर भी हैं। सेंट्रल जू अथॉरिटी को सेक्शन 38 ए का इस्तेमाल करके Wild Life Protection Act of 1972 के बनाया गया था। इसमें एक चेयरमैन, 10 मेंबर और एक मेंबर सेक्रेटरी होते हैं। हमारा next article like minded developing countries यानी कि एलएमडीसी ग्रुप के बारे में है। Union Minister for Environment, Forest and Climate Change ने अभी हाल ही में पार्टिसिपेट किया इसकी एक मीटिंग में। इसमें 18 डेवलपिंग कंट्रीज हैं जिसमें कई सारे देश हैं इंक्लूडिंग India. इसके अलावा Egypt, Indonesia, Malaysia, Iran, Bangladesh, Sri Lanka, Philippines भी शामिल हैं। ये 18 देश दुनिया की 50% पॉपुलेशन कवर करते हैं। इनका बेसिक एजेंडा होता है क्लाइमेट के मुद्दे पर बातचीत करना। एलएमडीसी ग्रुप जो क्लाइमेट के मुद्दे पर एक जैसी राय रखते हैं, ये लोग ग्लोबल फ्रंट पे क्लाइमेट के इश्यूज पर अपनी एक कॉमन वॉइस रेज करते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल India के चाइना के साथ ट्रेड को लेकर है। India के ट्रेड इक्वेशंस चाइना के साथ पहले से बेहतर हो रहे हैं। हमारा एक्सपोर्ट थोड़ा सा बढ़ रहा है और इंपोर्ट में थोड़ी कमी आई है, इस लिहाज से हम कहेंगे थोड़ी बेहतरी हो रही है। चाइना India का one of the largest trading partner है। दोनों कंट्रीज का जो ट्रेड है आपस में वो 59% तक बढ़ चुका है 2014-15 की तुलना में। जहां ये ट्रेड 72 बिलियन डॉलर का हुआ करता था, ये बढ़कर 2021-22 में 115.4 बिलियन डॉलर का हो गया है। इसमें जो एक्सपोर्ट है वो 2014-15 में महज 11.9 बिलियन डॉलर का हुआ करता था। इसमें 78.1% की उछाल देखी गई है 2021-22 में, और हमारा जो एक्सपोर्ट है चाइना के साथ वो 21.25 बिलियन का है। लेकिन इंपोर्ट की तुलना में ये अभी भी बहुत कम है, क्योंकि जो हमारा इंपोर्ट है चाइना के साथ वो 94.16 बिलियन डॉलर का है 2021-22 में, और ये 2014-15 की तुलना में 55.8% बढ़ा है।
भारत चाइना से कई सारे इंटरमीडिएट गुड्स इंपोर्ट करता है और ये हमारे इंपोर्ट का वन थर्ड हिस्सा कवर करता है। हम, हम कुछ कैपिटल गुड्स भी मंगाते हैं जो 19.3% कवर करता है। क्या मंगाते हैं हम चाइना से? चाइना से हम इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स मंगाते हैं, कंप्यूटर हार्डवेयर मंगाते हैं, telecom instruments, organic material, industrial machinery, dairy के लिए residual chemicals, allied products, electronic instrument, bulk में ड्रग्स मंगाते हैं, दवाइयाँ मंगाते हैं, इंटरमीडिएट्स, कई सारे जो प्रोडक्ट्स हैं उनका भी मंगाते हैं। अब मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ कि हम वहाँ से क्या-क्या मंगाते हैं? ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि चाइना का फ़ोन ना खरीदने से और चाइनीज़ लाइट ना लेकर आने से चाइना के साथ हमारा इंपोर्ट कम नहीं होगा। तो आप इसके लिए परेशान मत होइए। अगर इस इंपोर्ट को कम करना है तो India को अपने इंडस्ट्रियल स्ट्रक्चर में कई सारे बदलाव करने होंगे। अब आपके मन में सवाल होगा कि आखिर हम इतना चाइनीज़ सामान खरीदते क्यों हैं? इसके दो फंडामेंटल रीजंस हैं। मामला ये है कि जो चाइना के सामानों की सप्लाई है उसकी India में डिमांड बहुत ज़्यादा है, लेकिन उन सामानों को हम प्रोड्यूस उतना नहीं करते हैं। तो प्रोडक्शन और डिमांड के बीच का जो गैप है उसकी वजह से हमें चाइना से सामान को इंपोर्ट करना पड़ता है। दूसरा, चाइना एक मैन्युफैक्चरिंग हब है, वहां पर प्राइस कॉम्पिटिटिवनेस है क्योंकि लेबर सस्ता है और वहां की सरकार सब्सिडी भी बहुत ज़्यादा देती है, इसीलिए वो अपना सामान बहुत सस्ते पर बेच पाते हैं। इकॉनमीज ऑफ स्केल की वजह से वो बहुत ज़्यादा बेचते हैं तो सस्ता बेचकर भी उनको फायदा हो जाता है। रिविजन करते हैं। Hawk air defence equipment medium, medium range air to air missile है, शुद्ध रूप से गलत है। ये एक डिफेंस सिस्टम है तो भाई जमीन से हमला करना पड़ेगा हवा से आने वाले अटैक के लिए, तो ये सरफेस टू एयर मिसाइल है, एयर टू एयर मिसाइल नहीं है। इथियोपिया, अफ्रीका के मेनलैंड में इसकी लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है। ये एक तो गलत बात हो गई, देखो ये कैसे सही हो सकता है, ये लैंड लॉक कंट्री है और मैं लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन की बात कर रहा हूं, एकदम गलत है। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत किट्टूर को 1824 में, मांडवी 1839, कोलाबा और जालौन 1840 और सूरत 1842 में कब्जे में लिया गया, ये सही बात है। Central zoo authority of India environmental protection act of eighteen nineteen eighty six के तहत बनाया गया, शुद्ध रूप से गलत है। इसे वाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972 के तहत बनाया गया। एलएमडीसी India इसका मेंबर है, ये बात बिल्कुल सच है। तो हमारा आज का ये सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।